हाई देश्टो में अगा नहीं लटेश और आज मैं आपको बताऊंगा स्टेडी कि तीन पीज चिस्ते आप भी टॉपर गन जकते हैं ये टॉपर स्का एक सिक्रेट है जो मैं आज आज आपको बताने वाला हूँ तो टिप नम्मरा कोमो गैड्रो एफेक्ट आप सोचते हैं कि अभी एकजाम नहीं ए warmer तो आभी पढ़ाई नहीं करेंगे पर जबी एकजाम होगी तभी हम पढ़ाई करेंगे यह ने बोल रहा कि आपको बहुत्यची पढ़ाय शूरू करने चीहे पर आपको जल्द से बाद बिलकुल नहीं करने चीजिए क्योंकि आप जबी लास्टे हफ्तों में अपनी पढ़ाई करते हो तो आपके दिमाग को लगता है कि वो तॉर चरह। कि आप जबी एक ही चीज़ रिपीट करते रहते हो तो आपके दिमाग को उसमें मजा नहीं आता है और इसी कारण से आप कुछ लग नहीं कर पाते हैं लास्टे अप्टे में तो पोमोगाईडरो एफेक्ट हमें बताता है कि हमें आप जिनमें पहले 25 मिनिट और स्टडी करना चीज़ तेरा में 10-15 मिनिट का ब्रेक लेना चीज़ एसे हमें चार बार करना है और ये 15 मिनिट के ब्रेक न हमको गेंज वगर खेलने आउट्डोर गेंज ना कि घर में बेटके मोबाई के यहापे रहना है और लास्ट का जो ब्रेक होगा वह आपको आदे गंटे का लेना तो प्रोगाइड रहे से कि अपलाए करके देखी जी पूते अच्छी टेखनीक है तो इसका और की पर आइचक रिज़ोन है जब हिए तो आपके मारे मूड एक दम अच्छा हो जाता है और आपके मारन को बहुत ही अच्छा लगता है इसलिए तब ही उसको जो भीन देते वो खुशी खुशी ले वेता है और इसलिए तभी पढ़ाई करने का कायम सबसे बेस्ट होता है क्योंकि हमारे अंदर एनर्जी होती है और हमारे ब्रेन की कैपेसिटी बढ़ जाती है पढ़ाई करने की अभी चलते हैं टिप नंबर टू पे जो कि है सीधे बेटना याने इरेक्ट आप सोचे होंगे कि यह तो बेसिक टीप है हमको यह क्यों बता रहे है तो आपको इसके पीछे का साइंटिफिक वीजन नहीं पता होगा कि ऐसा क्यों बोलते है साइंटिस्ट बोलते हैं कि हम जब सीधा बेटे हैं तो हमारे हम जो भी बढ़ते हैं सुनते हैं वो सीधा हमारे ब्रें तक जाता है अगर आप जुके हुए हो तो ऐसे तेड़े मेड़े जाएगा और जल्दी नहीं पोच पाईगा जब आप सीधे होते हैं आपके स्पाइ जल्दी ग्रास कोती और आप आसानी से सूथने लगते हैं आप अगर फॉर्स्ट और सेकेंड टिप को मिला दे तो एक कॉंबिनेशन बनेगा और उसको जम वो कंबिनेशन के सकते हैं पढ़ाई के माम देने और आप इससे कोई भी आंसर हो चाहिए वो एस पी जोगरफी आ आप आसानी से लर्ण करते हैं कुछी में इंटोन लर्ण कर सकते हैं अगर आप इसको देखेंगे तो आपको पहले तो मजा भी आई हो क्योंकि आप खेलने के बाद पढ़ाई कर देए और प्लस आपके लिए काम इजी भी हो जाएगा ग्रास करने के लिए क्योंकि आप कुछ थे इंप्वोटन और वो है कि तॉपर्स का ताइम क्या होता है इस्टरी करने का तो आप सब देखेंगे कि तॉपर्स रात को यह पढ़ाई करते हो ऐसा इसलिए होता है कि तो ते रात को आमारा माइन भौती अक्ति और आपको समझा देता हो जबी आप रात को सोते ह तो आपका mind होती जब हैएठी होता है और रात को सुने से पेले जो भी करते हो वह आपके mind में fix हो जाता है जैसे कि एक computer होता है, अगर वो कुछ task कर रहा है, अगर वो एक ही task कर रहा है तो वो जल्दी होगा पर वो multitask कर रहा है तो वो दीरे-दीरे होगा वैसे ही आप जब भी रात को पढ़ाई करते हैं, यानि वो एक single task हो गया, और जब भी आप सोगे, तो वो सारी processing करेगा उसके आपके दिमाग में, और वो एकदम finally fit to fit बेट जाती है, क्योंकि आपका तभी कोई भी activity नहीं हो रहा होता है, के वल memorizing के अलवा, तो जब भी एक ह काम करता है, तो उसमें पूरा perfect हो जाता है, इसलिए रात को पढ़ाई करना बहुत ही अच्छा रेता है, और आप इन तीनों पीप्स को मिला दो, तो आपको topper बनने से कोई नहीं रोक सकता, मैं आपको 100% guarantee देता हूँ, कि ये trick आपके लिए work करेगी ही करेगी, आप इसे try क करके देखिएगा, अगर result ने है तो उसे comment कर दीएगा, thank you for watching, good bye